Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और टॉपिक आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है My best friend के ऊपर, और इसमें जितने भी हम सेंटेंसेस देखेंगे मोस्टली आपको एक्टिव पैसिव वॉइस देखने को मिलेगा, प्रेजेंट टेंस के सेंटेंसेस रहेंगे और कुछ हमारे पास्ट टेंस के सेंटेंसेस आपको इसमें देखने को मिलेंगे। सो स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसमें। I feel one of the main reasons why I formed such a bond with my best friend was because of the qualities she possesses. I feel, I feel मतलब मुझे लगता है या मुझे महसूस होता है। One of the main reasons मुख्य कारणों में से एक, ठीक है, one of the main reasons मुख्य कारणों में से एक। वाई क्यों, आई फॉर्म्ड, आई फॉर्म्ड यानी कि मैंने बनाया या फिर मैंने गठन किया, ठीक है। सच अ बॉन्ड ऐसा रिश्ता या फिर ऐसा बंधन, बॉन्ड मीन्स बंधन या रिश्ता, आप दोनों ही बोल सकते हैं। With my best friend, with mean साथ में, My best friend मेरी प्रिय मित्र या फिर मेरी सबसे अच्छी दोस्त के साथ, वॉज मीन्स था, बिकॉज ऑफ के कारण, द क्वालिटीज गुणों के कारण, शी पसेसेस जो उसके पास है या वो जो रखती है, ठीक है। काफी बड़ा सेंटेंस है और हमने क्या किया है, हमने इसको टुकड़ों में एक एक वर्ड के मीनिंग को पढ़ लिया है। अब इसका पूरा मीनिंग क्या होगा कि मुझे लगता है कि मेरी सबसे अच्छी दोस्त के साथ मेरा रिश्ता या मेरा बंधन बनने का मुख्य कारण उसके गुण है, जो उसके पास है, ठीक है, जो उसके पास उसके गुण है वो उसका कारण है। Her courage always inspired me to raise my voice against, against injustice as she always stood up to her bullies. Her courage, her courage यानी कि उसका साहस, ऑलवेज हमेशा, इंस्पायर्ड प्रेरित करता है, मी मीन्स मुझे, उसका साहस हमेशा मुझे प्रेरित करता है। To raise my voice, raise का मतलब क्या होता है, उठना, ठीक है, या उठाना। तो रेज माई वॉइस यानी कि मेरी आवाज को उठाना, अगेंस्ट मतलब विरुद्ध या फिर खिलाफ। इनजस्टिस, इनजस्टिस का मीनिंग क्या होता है, इनजस्टिस का मीनिंग होता है अन्याय के खिलाफ, ठीक है। तो सिंपली क्या हो गया कि उसका जो साहस है वो मुझे हमेशा प्रेरित करता है अन्याय के खिलाफ मेरी आवाज उठाने का, ठीक है, इनजस्टिस के खिलाफ, इनजस्टिस के विरुद्ध या फिर अन्याय के खिलाफ या अन्याय के विरुद्ध मेरी आवाज उठाने के लिए मुझे हमेशा उसका करेज जो है वो प्रेरित करता है। एज क्योंकि शी ऑलवेज स्टूड अप, वो हमेशा खड़ी रहती है या खड़ी रहती थी, टू हर बुलीज, हर बुलीज यानी कि उसके जो, अ, बदमाश थे या जो उसके दुश्मन थे उनके विरुद्ध वो हमेशा खड़ी रहती है। बुलीज का मतलब यही होता है जो आपसे बदमाशी करते हैं, ठीक है, जो आपको भला बुरा बोलते हैं, तो वो चीज के लिए। She is the, she, she is also one of the smartest minds in class who doesn't only excel ac-, academic, Academically but also in life. She is वह है ऑल्सो मीन्स भी one of the smartest mind सबसे होशियार दिमाग में से, ठीक है, या फिर हम सबसे चतुर दिमाग भी बोल सकते हैं। स्मार्टेस्ट का मतलब चतुर भी होता है और होशियार भी होता है। वो हमारी कक्षा में इन इन क्लास यानी कि वह हमारी कक्षा में सबसे होशियार दिमाग में से एक है। हु जो डजेंट ओनली न केवल डजेंट मतलब न के नहीं रखती है ओनली केवल एक्सेल एकेडमिक यानी कि श्रेष्ठ अपनी शैक्षिक गुणों को नहीं रखती है बट ऑल्सो इन लाइफ वह साथ ही जीवन में भी बहुत अच्छा दिमाग रखती है, यानी कि होशियार है या फिर स्मार्टेस्ट माइंड रखती है। I have never seen a dancer as good as my best friend I have never मैंने नहीं, कभी नहीं सीन मतलब देखा है। और डांसर एक नर्तक को as good as my best best friend मेरी जितनी, मेरी जो बेस्ट फ्रेंड है, जितने वो उसके अंदर जितना अच्छा वो डांस करती है, उतना अच्छा डांस करने वाला मैंने किसी को नहीं देखा है। The the accolades she has won are proof of her talent. The accolades जो उसकी वाहवाही है, ठीक है, she has won जो उसने जीती है, आर मीन्स है प्रूफ ऑफ हर टैलेंट, वो उसकी प्रतिभा का प्रमाण है। अबव ऑल, इस सबसे ऊपर या इन सबसे बढ़कर, I feel the quality that appeals to me the most in her compassion. I feel मैं महसूस करती हूँ द क्वालिटी गुण को, दैट अपील्स, अपील्स का मतलब क्या होता है, जो दिखाई देती है, जो अपील होती है, टू मी जो मुझे अपील होती है, the most in her compassion, the most सबसे अधिक, इन हर कंपेशन, कंपेशन का मतलब होता है जो उसके दया के अंदर, यानी कि जो दया उसके अंदर है वो मुझे उसके गुण उसमें दिखाई देते हैं। वेदर इट्स टुवर्ड, वेदर चाहे इट्स वह है, ठीक है, इट्स का मतलब क्या, वह है, टूवर्ड्स, टूवर्ड्स का मतलब होता है की और, ठीक है, टूवर्ड्स का मतलब होता है की और, या फिर टूवर्ड्स का मतलब से भी होता है। इंग्लिश में मैं आपको ये चीज़ कई बार बता चुकी हूँ कि बहुत सारी मीनिंग के अलग अलग मीनिंग होते हैं। टूवर्ड्स ह्यूमंस एंड एनिमल्स, चाहे वो मनुष्य या फिर मानव या फिर जानवरों के प्रति हो। She always keeps the same approach, she always वह हमेशा कीप्स रखती है द सेम अप्रोच, यानी कि वो हमेशा एक जैसी दृष्टिकोण रखती है, चाहे वह जैसे कि उसका जो प्रेम है या उसकी जो दया है वो चाहे मानव के लिए हो या फिर जानवरों के लिए हो, उसकी वो दोनों के लिए एक समान है, वो दोनों के लिए एक जैसी रखती है। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, there was an injured stray dog, there was यानी कि वहां था, एन इंजर्ड स्ट्रे डॉग, एक घायल, स्ट्रे मतलब होता है आवारा या फिर सड़क पे घूमने वाला, ठीक है, डॉग मीन्स कुत्ता। देयर वाज एक बार था एक घायल आवारा कुत्ता, that was wailing in pain, that was जो था, वेलिंग यानी कि रो रहा था, इन पेन जो दर्द से रो रहा था। वेलिंग का मतलब कराहना भी होता है कि दर्द से कराहना, यानी कि दर्द में रोना, दोनों ही मीनिंग सेम ही होता है। तो एक बार एक आवारा कुत्ता था, स्ट्रे डॉग था। स्ट्रे डॉग मतलब आवारा कुत्ता था जो दर्द में रो रहा था। My best friend did not only get him treated, मेरी बेस्ट फ्रेंड ने न केवल उसका इलाज किया, गेट हिम ट्रीटेड यानी कि न केवल उसका इलाज करवाया, बट लेकिन गेट के साथ में जब थर्ड फॉर्म आती है ना उसका मतलब होता है करवाया, ठीक है। गेट ट्रीटेड यानी कि उसका इलाज करवाया, बट लेकिन she also adopted him, she उसने ऑल्सो मीन तब साथ ही या फिर भी अडॉप्टेड हिम, उसको अडॉप्ट कर लिया यानी कि उसको गोद ले लिया। सिमिलरली इसी तरह she was a poor, she, she saw उसने देखा a poor old woman, she saw उसने देखा अ पुअर एक गरीब ओल्ड वुमन एक बूढ़ी औरत को देखा ऑन द स्ट्रीट्स सड़क पर वन डे एक दिन। सिमिलरली उसी तरह या उसी प्रकार उसने एक दिन सड़क पर एक बूढ़ी औरत को देखा, ठीक है, वन डे यानी कि एक दिन। एंड और she only had money for her lunch, she only had money उसके पास पैसे थे, ठीक है, ओनली केवल फॉर हर लंच उसके पास केवल उसके लंच के लिए यानी कि दोपहर के भोजन के लिए पैसे थे। एक दिन उसने सड़क पर एक बूढ़ी औरत को देखा और उसके पास केवल उसके लंच के लिए यानी कि उसके दोपहर के भोजन के लिए पैसे थे। My best friend did not hesitate once before giving all it, all of it to the poor lady. My best friend मेरी प्रिय दोस्त ने या मेरी सबसे अच्छी दोस्त ने डिड नॉट हेजिटेट, डिड मतलब नहीं था, ठीक है, डिड का यूज हम कब करते हैं पास्ट टेंस के अंदर, नहीं किया था, हेजिटेट यानी कि संकोच नहीं किया या वो बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाई, वंस एक बार भी, बिफोर गिविंग, बिफोर मीन्स पहले, गिविंग यानी कि देने से पहले, all of it to the poor lady, उस गरीब औरत को एक बार भी पैसा देने से पहले मेरी बेस्ट फ्रेंड जो है वो एक बार भी नहीं हिचकिचाई। दैट इंसिडेंट, ये जो दुर्घटना है, made me respect, made me respect यानी कि मुझसे आदर करवाते हैं, हर उसके प्रति मुझसे आदर दर करवाते हैं, इवन मोर अत्यधिक और ज्यादा अधिक या फिर बहुत ज्यादा, एंड इंस्पायर्ड और इंस्पायर्ड इनके प्रेरित करते हैं, मी मीन्स मुझे, to help the under privileged more often, help यानी कि मदद करने के लिए द अंडर प्रिविलेज्ड, अंडर प्रिविलेज्ड का मतलब क्या होता है, अंडर प्रिविलेज्ड का मतलब होता है वंचित लोग, जिन लोगों के पास में वो चीजें नहीं है या जो वो चीजें हासिल नहीं कर पा रहे हैं, उन लोगों के प्रति मुझे और अधिक मोर ऑफन यानी कि अक्सर मुझे उनके प्रति आदर करने और प्रेरित करने के लिए ये जो दुर्घटनाएँ मुझे और भी ज्यादा प्रेरित करती हैं, मुझे और भी ज्यादा इंस्पायर करती हैं। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज के जो हमारे थ्री वर्ड्स हैं, दैट इज फर्स्ट हमारा वर्ड है अकोलेट्स। अकोलेट्स का मतलब होता है वाहवाही करना, वेलिंग, वेलिंग मीन्स रोना, एंड थर्ड हेजिटेट, हेजिटेट मतलब संकोच करना या फिर हिचकिचाना। आज के जो थ्री वर्ड हैं डिक्टेशन के, फर्स्ट है हमारा करेज, करेज, नेक्स्ट है अगेंस्ट यानी कि विरुद्ध, एंड थर्ड है बुलीज, बुलीज यानी कि बदमाश या फिर शत्रु या थोड़ा बहुत जो कहते हैं ना, जिनसे हमारी थोड़ा बहुत चलती रहती है, यानी कि बुलीज करने वाले, हमको परेशान करने वाले, हमको बार बार कुछ ना कुछ बोलते रहने वाले। इन तीनों वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। ये टॉपिक कैसा लगा प्लीज़ मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं कोई और टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thanks for watching.